Hey guys, welcome back to my channel. यह है Lecture-1 और आज के लेक्चर में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं about the introduction of express js। जी हाँ गाइस, हमारे जो node js के जो टॉपिक्स थे वो कंप्लीट हो चुके हैं, उन सबको हमने कवर कर लिया है। उसमें हमने सीखा किस तरीके से हम एफ एस मॉड्यूल का यूज़ करके एक फाइल सिस्टम को क्रिएट कर सकते हैं, एच टी मॉड्यूल का यूज़ करके एक सर्वर को क्रिएट कर सकते हैं एंड नोड मेलर का यूज़ करके किस तरीके से हम एक ईमेल को सेंड कर सकते हैं एंड गाइज इवेंट किस तरीके से परफॉर्म होता है node js का यूज़ करके एंड एक सिंपल एपीआई किस तरीके से क्रिएट होती है node js का यूज़ करके, वो सब कुछ हमने सीखा और यही सब कुछ हम, हम Express के हेल्प से करने वाले हैं। अब आपका क्वेश्चन आता है कि जब हमने ये सब कुछ node js से कर लिया है तो हमें Express से करने की क्या ज़रूरत है। तो गाइज ज़रूरत है, क्यों? क्योंकि वहाँ पर आपका जो कोड 15 लाइन का हो रहा था, Express में वो 6 लाइन का, 8 लाइन का, यानी कि वो कुल मिला के बात यह है कि वो शॉर्ट हो जाएगा। ओके, दूसरा यह है कि जो Express होती है वो सर्वर को एंड राउट्स को मैनेज करती है एंड आप Express का यूज़ करके आसानी से एपीआई को क्रिएट कर सकते हो। गाइज express js जो होता है वो node js का ही एक फ्रेमवर्क है। जैसे कि CSS का जो फ्रेमवर्क होता है वो टेलविंड है। जब आप टेलविंड का यूज़ करते हैं या फिर आप बूटस्ट्रैप का यूज़ करते हैं तो आपके लिए CSS को अप्लाई करना बहुत आसान हो जाता है, आपका जो वर्कलोड है वो कम हो जाता है। एंड इसी तरीके से जावा का जो, अ, फ्रेमवर्क होता है वो स्प्रिंग है एंड एंगुलर है। जब इन सब का यूज़ होता है तो वर्कलोड बहुत ही कम हो जाता है। तो गाइज़ इसलिए हम यहाँ पर Express को सीख रहे हैं और Express को सीखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब आप Express को सीख लेते हैं तो आपका जो वर्कलोड है वो कम हो जाता है। ओके, बहुत ही आसानी से आप एपीआई को क्रिएट कर लेते हो, बहुत ही आसानी से आप एक सर्वर को क्रिएट कर लेते हो, ठीक है, शॉर्ट कोड में आप सर्वर को क्रिएट कर लेते हो। एंड गाइस दूसरा ये है कि Express जो है वो एक रोबस्ट एंड एसिंक्रोनस सिस्टम है। Express के यूज़ से आप सिंगल पेज एक वेबसाइट का या फिर मल्टी पेज आपको क्रिएट करना है या फिर आपको हाइब्रिड पेज क्रिएट करना है एक वेबसाइट के लिए, तो भी वो आप क्रिएट कर सकते हो। ओके, अब बात कर लेते हैं कि किस तरीके से हम express js को इंस्टॉल करेंगे एंड किस तरीके से हम इसका कोड करेंगे। ओके, ठीक है, तो गाइस देखिए, सबसे पहले मैं बात करूंगा कि, अ, जैसे हमने राउटिंग पढ़ा था, अ, node js के थ्रू, ठीक है, node js के थ्रू हमने राउटिंग को क्रिएट किया था Lecture-15 में। तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने सर्वर को क्रिएट करना पड़ा था। सर्वर को क्रिएट करने के बाद में हमें क्रिएट सर्वर फंक्शन का भी यूज़ करना पड़ा था और हमने यहाँ पर एच टी टी पी मॉड्यूल का भी हमें यहाँ पर यूज़ करना पड़ा था। Then हमारा यहाँ पर एक सर्वर क्रिएट हुआ था। उसके बाद हमने यहाँ पर, यहाँ पर if else का यूज़ करके राउटिंग को क्रिएट किया था। लेकिन जब हम Express का यूज़ करेंगे और वहाँ पर राउटिंग क्रिएट करेंगे Express का यूज़ करके, तो हमें ऐसा कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। बहुत ही छोटा सा कोड यूज़ करके आराम से राउटिंग मैनेज हो जाएगी, यानी कि राउटिंग क्रिएट हो जाएगी। ओके, अब बात कर लेते हैं कि Express को इंस्टॉल कैसे करें। देखिए ये जो मेरा फोल्डर है node js फोर, जो मेरा फोल्डर है, इसमें मेरे जो node js के सभी कोड हैं। ओके, express js है, यहाँ पर भी जो है एक तरीके से ये भी node js का फ्रेमवर्क है, तो ये भी node js हुई हो एक तरीके से। यहाँ पर जो Express है वो इंस्टॉल नहीं है, ठीक है, इस फोल्डर में Express इंस्टॉल नहीं है। तो गाइज मैं क्या करूँगा, मैं सिर्फ एक सिंगल फोल्डर को ओपन करूँगा, express js को मैं यहाँ पर ओपन करने वाला हूँ। मैं क्लिक करूँगा फाइल पर, फाइल पर जाने के बाद मैं ओपन फोल्डर पर क्लिक करूँगा एंड उसके बाद ये मेरी डायरेक्टरी ओपन हो चुकी है और node js फोर में मेरा ये फोल्डर है express js, मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर मेरा फोल्डर ओपन हो जाएगा। ओके, मेरा फोल्डर ओपन हो चुका है, ठीक है। आप भी इस तरीके से एक सिंगल फोल्डर को ओपन कर लेना। ओके, यहाँ पर मेरी एक फ़ाइल भी है L one dot J S जो मैंने ऑलरेडी क्रिएट की हुई है। अब हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं कि हमारा यहाँ पर एन पी एम इंस्टॉल है कि नहीं है, हमारा यहाँ पर नोडमन इंस्टॉल है कि नहीं है। तो कंट्रोल प्लस बैकटिक्स का यूज़ करेंगे, ठीक है। बैकटिक्स जो होता है वो एस के बटन के जस्ट नीचे है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर चेक करेंगे कि क्या हमारा इस फोल्डर में एन पी एम इंस्टॉल है। तो N P M siphon we हम कमांड देंगे, ठीक है। अगर ये इंस्टॉल होगा तो ये हमें एक वर्जन बताएगा, ठीक है। इसने यहाँ पर वर्जन को बता दिया, यानी कि हमारा एन पी एम यहाँ पर इंस्टॉल है। इससे फ़ायदा क्या है एन पी एम इंस्टॉल करने से? इससे फ़ायदा यह है कि अब हम किसी भी पैकेज को आसानी से इंस्टॉल कर सकते हैं। ओके, अगर हम एन पी एम को इंस्टॉल नहीं करेंगे तो हमारा कोई भी पैकेज जो है वो इंस्टॉल नहीं होगा। ओके, अगर आपने इंस्टॉल नहीं किया तो आप भी इंस्टॉल कर लेना, और अगर आपको नहीं आता किस तरीके से इंस्टॉल करना है तो आप प्लीज़ जाएं node js वाली प्लेलिस्ट में और वहाँ पर एन पी एम की जो वीडियो है उसको देखें और वहाँ पर सीखें किस तरीके से एन पी एम को इंस्टॉल किया जाता है। देन उसके बाद हम चेक करेंगे नोडमन पैकेज को, जो कि एक ग्लोबल पैकेज है जिसके ज़रिए हमें हम आसानी से सर्वर को रन करा लेते हैं, यानी कि हमें बार बार उसको रिफ्रेश करना नहीं पड़ता है। यदि आपको नहीं आता है कि नोडमन क्या होता है, किस तरीके से इसका यूज़ होता है, तो आप नोडमन वाली वीडियो देखें node js की प्लेलिस्ट में जाके। ओके, तो हम चेक कर लेते हैं कि यहाँ पर जो नोडमन है वो इंस्टॉल है कि नहीं है। तो कमांड देते हैं नोडमन साइफन वी। ओके, तो यहाँ पर हमारा नोडमन भी इंस्टॉल है। ओके, अब बात आती है कि इसकी express js की, वो हमें इंस्टॉल करना है। तो मैं आपको बता दूं कि किस तरीके से वो आपको इंस्टॉल करना है। यस, हम यहाँ पर टाइप करेंगे express js, ठीक है, express js. ओके, तो यहाँ पर स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है, कोई नहीं, इसने सजेस्ट किया है, इसी को सिलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर एक वेबसाइट ओपन होकर आएगी ऊपर में ही, express डॉट जे एस, आपने इस पर क्लिक करना है, ठीक है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पर एक कमांड देखने को मिलेगी, ये N P M install express hyphen hyphen save, या तो आप इसका यूज़ कर सकते हो, या फिर सेकंड ऑप्शन क्या है, आप यहाँ पर टाइप करो N P M J S dot com, ठीक है। हमारी एन पी एम की वेबसाइट है जहाँ पर हमें सभी पैकेज अवेलेबल हैं, सभी पैकेज हमें यहाँ पर मिल जाते हैं। तो मैं यहाँ पर टाइप करूँगा Express ठीक है, express, ओके express. तो जब जैसे ही मैं यहाँ पर express टाइप करता हूँ तो यहाँ पर ये वाला जो पैकेज है जो सिंपली लिखा हुआ है express, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर लिखा है इंस्टॉल, ओके, और ये है वर्जन 4.18.2, ठीक है। ये चेंज हो चुका होगा जब आप ये वीडियो को देख रहे होंगे, नो प्रॉब्लम, इससे कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। तो इसको गाइस क्या करेंगे, हम यहाँ पर करेंगे कॉपी। कॉपी करने के बाद अपने यहाँ पर टर्मिनल में हम इसको पेस्ट कर देंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पर हम इसको पेस्ट करेंगे देन हमें करना है यहाँ पर एंटर। एंटर करने के बाद कुछ सेकंड में हमारा यहाँ पर पैकेज इंस्टॉल हो जाएगा, ओके, ठीक है, ओके। यहाँ पर हमारा पैकेज इंस्टॉल हो चुका है। तो अब हम देख लेते हैं कि पैकेज की डिपेंडेंसीज क्या है। पैकेज डॉट जेसन में जाएंगे तो डिपेंडेंसीज है express, यहाँ पर वर्जन भी दिखा रहा है four, four point eighteen point two, okay. And package lock dot JSON में भी ये शो कर रहा है इसकी डिपेंडेंसीज को, express 4.18.2, ठीक है। और ये नोड मॉड्यूल वाला जो फोल्डर है यहाँ पर ये पूरा का पूरा जो पैकेज है वो यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है, इसके जो भी फीचर्स हैं वो सब कुछ, ठीक है। तो हमने यहाँ पर express को इंस्टॉल कर लिया, एनपीएम हमारा इंस्टॉल है, यहाँ पर नोडमन भी इंस्टॉल है, नो प्रॉब्लम। अब बात आती है कि कोड कैसे होगा, ठीक है, शॉर्ट में कोड कैसे होगा। तो हम यहाँ पर राउटिंग ही करने वाले हैं शॉर्ट में, ठीक है। देन गाइस दोबारा से जाएंगे हम यहाँ पर N P M dot J S वाली फाइल पर जो हमने ओपन की हुई थी express पर ये, तो यहाँ पर आपको एक कोड देखने को मिलेगा, ठीक है। इसको हम कर लेते हैं कॉपी, ठीक है। कॉपी करने के बाद हम इसको पेस्ट करेंगे, ठीक है। एंड गाइज कोड आपकी समझ में आ ही गया होगा कि ये क्या हो रहा है यहाँ पर। यहाँ पर फर्स्ट लाइन में इसने express नाम का एक वेरिएबल क्रिएट किया एंड उसमें इसने express मॉड्यूल को डिक्लेयर किया हुआ है, यानी कि डिफाइन किया हुआ है, ठीक है। रिक्वायर मेथड का यूज़ करके उसने express मॉड्यूल को यहाँ पर एसेस कर लिया है। ये इंट्रोडक्शन वीडियो है तो यहाँ पर मैं आपको ज़्यादा डिटेल में बताऊंगा नहीं। देन हमने यहाँ पर फिर एक और ऐप नाम का वेरिएबल क्रिएट किया और इसको किसके इक्वल रख दिया, express के, ठीक है। यानी कि यहाँ पर कुछ ऐसा हुआ, थोड़ा सा मैं आपको समझाता, समझा देता हूँ ताकि कॉन्फिडेंस आ जाए आपको कि express को हमने यहाँ पर एसेस किया, express मॉड्यूल को, ये जो इसकी जो इतनी प्रॉपर्टी थी वो सब कुछ आ गई किसमें, इस वेरिएबल में। एंड देन हमने यहाँ पर एक ऐप नाम का वेरिएबल क्रिएट किया और express को एज ए डिफाइन कर दिया, ठीक है। और अब ये किसके इक्वल हो गया, ये आगे इस ऐप में, यानी कि अगर हमें कुछ भी यूज़ करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, ऐप का यूज़ करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि express मॉड्यूल चला गया express वेरिएबल में और express वेरिएबल चला गया ऐप वेरिएबल में। तो अब मुझे अगर कुछ भी निकालना है express मॉड्यूल में से तो मैं कैसे निकालूंगा, ऐप वेरिएबल का यूज़ करके, सिंपल, ठीक है। देन गाइज अब हुआ क्या यहाँ पर, हम्म, अब देखिए कितना छोटा सा कोड है ये राउटिंग का। अगर मैं यहाँ से ये हटा दूँ, ये वाला ऑप्शन यहाँ से मैं हटा दूँ, तो ये हमारा यहाँ पर सर्वर क्रिएट हो चुका है। कितना शॉर्ट कोड है यहाँ पर सर्वर का। हालांकि जब हम नोड में सर्वर क्रिएट करते थे तो वहाँ पर हमारा जो कोड होता था वो बहुत ही लेंदी होता था। ओके, मैं दोबारा से इसको पेस्ट कर देता हूँ। अब यहाँ पर ऐप डॉट गेट का यूज़ किया और देन उसके बाद यहाँ पर इसने ये दिया है यूआरएल, ठीक है, होम के लिए है वैसे ये। एंड देन उसके बाद यहाँ पर फंक्शन का यूज़ किया है, कॉल बैक फंक्शन, ठीक है, इसको कॉल बैक फंक्शन बोलते हैं। जब किसी फंक्शन को एज ए वेरिएबल पास किया जाता है किसी फंक्शन के अंदर तो उसको कॉल बैक फंक्शन बोलते हैं। तो ये वही हुआ है यहाँ पर, ठीक है। हम इसको एरो फंक्शन के रूप में भी इसको हम बना सकते हैं। इसने सिंपल बनाया, नो प्रॉब्लम, ठीक है। एक काम करते हैं, इसको एरो फंक्शन बना देते हैं, ओके, क्योंकि हम एरो फंक्शन ही यूज़ करते आ रहे हैं तो हम बच्चों वाला काम नहीं करेंगे, थोड़ा अच्छे डेवलपर वाला काम करेंगे। और अच्छे डेवलपर की पहचान है एरो फंक्शन बनाना, ठीक है। रेस डॉट सेंड एंड उसके बाद हम यहाँ लिख देंगे होम, ठीक है, ये होम, यानी कि जब स्लैश को सर्च किया जाएगा तो क्या आएगा, होम। वो बता दे कि मुझे है होम क्या है, होम है, ठीक है। रैक जो है यहाँ पर वो एक पैरामीटर है, रेस भी यहाँ पर पैरामीटर है। रैक जो होता है वो रिक्वेस्ट के लिए होता है क्लाइंट साइड से, और जो रेस होता है वो रेस्पॉन्स वेरिएबल होता है, पैरामीटर होता है सर्वर की सर्वर साइड से। यानी कि जब क्लाइंट की साइड से सर्वर को रिक्वेस्ट जाएगी तो वो रैक पैरामीटर के थ्रू जाएगी, और जब सर्वर से क्लाइंट की साइड रेस्पॉन्स जाएगा तो वो रेस पैरामीटर के थ्रू जाएगा। ओके डन। तो यहाँ पर जो रिक्वेस्ट है वो देखा जाए तो वो ये है कि जब ये फॉरवर्ड स्लैश हो तो मुझे क्या रिस्पॉन्स मिले, वो मुझे बता दे कि ये कौन सा पेज है, वो होम पेज है, सिंपल, ठीक है। यहाँ पर रिक्वेस्ट क्या है, ये फॉरवर्ड स्लैश, और रेस्पॉन्स क्या है सर्वर की तरफ से, वो बताएगा क्लाइंट को कि ये होम पेज है, ठीक है। अब इसका आउटपुट चेक कर लेते हैं, और मैं यहाँ पर ये जो पोर्ट है, पोर्ट नंबर है, मैं इसको चेंज कर देता हूँ, इसको कर देता हूँ मैं एट थाउजेंड, ठीक है। थ्री थाउजेंड भी चल जाएगा, नो प्रॉब्लम। अब गाइस देखिए मैंने इसको सेव तो कर लिया है और यहाँ पर कोई एरर भी देखने को नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो गाइस हम यहाँ पर नोडमन का यूज़ करने वाले हैं इस कोड को रन करने के लिए, नोडमन एल वन डॉट जेस, ठीक है। देखते हैं नोडमन वर्क करता है कि, ठीक है, नोडमन वर्क कर रहा है, ओके। अब हम यहाँ पर इस पर जाते हैं फाइल में, ठीक है। फाइल में जाने के बाद मैं कंट्रोल एस करता हूँ, पता लग जाए कुछ एरर है कि नहीं है, तो कुछ भी एरर नहीं है, ठीक है। कुछ प्रॉब्लम हो रही होगी जो वो नोड से नहीं चल रहा था, ठीक है, लेकिन ये अब चल चुका है। तो गो लाइव कर देते हैं एक बार इसको। गो लाइव करने के बाद यहाँ पर जो हमारा लोकल सर्वर का जो पोर्ट नंबर है वो फिफ्टी फाइव हंड्रेड है, तो इसको चेंज करना होगा। इसको कर देते हैं हम एट थाउजेंड, जो कि हमने यहाँ पर दिया था। आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया था हमने एट थाउजेंड। तो हम यहाँ पर भी अपने लोकल होस्ट में जो पोर्ट नंबर है वो एट थाउजेंड कर देंगे और फिर एंटर करेंगे, तो यहाँ पर आपको होम देखने को मिलेगा, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पर क्या करूँ, देखो मैं इंस्पेक्ट करके आपको कुछ दिखाना चाहूँगा जो कि मैंने आपको राउटिंग वाले लेक्चर में भी दिखाया था। इंस्पेक्ट करेंगे, जाएंगे नेटवर्क पे, नेटवर्क पे जाने के बाद डॉक को सिलेक्ट करेंगे और मैं इसको फिर से रिफ्रेश करता हूँ। ठीक है, अब दिखा रहा है लोकल सर्वर, स्टेटस कोड 200, 200 का मतलब होता है ओके। अगर मैं यहाँ पर टाइप करूँ फॉरवर्ड स्लैश, अरे किधर गया, रिफ्रेश कर देते हैं, ठीक है, फॉरवर्ड, फॉरवर्ड स्लैश, और मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ लॉगिन, तो अब दिखाएगा ये लॉगिन और 404 होता है नॉट फाउंड, यानी कि ये क्या कह रहा है कि नॉट फाउंड यहाँ पर जो है, यानी कि ये पेज नहीं है। ओके, अब अगर मैं यहाँ से मैं एक और राउट्स मैनेज करूँ, यानी कि इसको क्रिएट करूँ, कॉपी करते हैं, देन उसको पेस्ट करते हैं। पेस्ट करने के बाद इसको मैं नीचे कर देता हूँ क्योंकि वो वर्क करता रहेगा, नो प्रॉब्लम। ये क्या हो गया, एक काम करते हैं, इसको फॉर्मेट डॉक्यूमेंट करते हैं। ठीक है, अब सही है। अब मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ रिक्वेस्ट में अबाउट, ठीक है, या लॉगिन, लॉगिन, और मैं कहता हूँ कि जब लॉगिन पेज मांगे तो मुझे सर्वर क्या रेस्पॉन्स करे, वो लॉगिन ही रेस्पॉन्स करे। ठीक है, तो नोडमन यहाँ पर चल रहा है, कोई एरर नहीं है। ओके, क्रोम में जाएंगे, रिफ्रेश करेंगे, तो अब देखिए, अब यहाँ पर लॉगिन मैंने राउट्स बनाया था तो यहाँ पर ये लॉगिन शो कर रहा है, स्टेटस 200, डॉक्यूमेंट इतना इतना। तो इस तरीके से आप जो है राउट्स को क्रिएट कर सकते हैं। अब और राउट्स क्रिएट करूँ, जैसे मैं लिखूँ यहाँ पर अबाउट अस, तो दिखाएगा नॉट फाउंड, लेकिन जैसे ही मैं अबाउट का अबाउट अस का राउट्स क्रिएट कर दूंगा, यानी कि मैंने रिक्वेस्ट दी क्लाइंट ने अबाउट अस पे चाहिए मुझे, और तो सर्वर रेस्पॉन्स करेगा अबाउट अस। ठीक है, यहाँ पर ये नॉर्मल वर्क कर रहा है, देखिए कोई एरर नहीं है यहाँ पे। ठीक है, मैं चेक करा देता हूँ, control S control S control S, work कर रहा है, नो प्रॉब्लम। क्रोम में जाएंगे, फिर से इसको रिफ्रेश करेंगे, अब दे रहा है about us, okay no problem. तो गाइस इस तरीके से आप जो है express का यूज़ करके बहुत ही आसानी से राउट्स को मैनेज कर सकते हैं और सर्वर को भी क्रिएट कर सकते हैं। और देखिए कितने स्मॉल कोड में हमने राउट्स को क्रिएट कर दिया है, ओके, और कितना यहाँ पर स्मॉल कोड में यहाँ पर एक सर्वर भी हमारा क्रिएट है। तो बाकी मैं आपको समझाऊंगा कि रिक्वेस्ट पैरामीटर क्या है, रेस्पॉन्स पैरामीटर क्या है, गेट क्या है, पोस्ट क्या है, एंड कुछ अदर टॉपिक्स हैं express के, वो सब कुछ मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में बताऊंगा। ठीक है, तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे एंड कमेंट ज़रूर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड प्लेलिस्ट को जाकर एक्सेस करें और सभी प्लेलिस्ट को अपने फ्रेंड को भी शेयर कर दें। थैंक यू सो मच, धन्यवाद।